Hello everybody, how you doing all? This is Rohit Tanwar and I welcome you all to our YouTube channel. So आज हम अपनी वीडियो में डिस्कस करेंगे अबाउट IPO. IPO kya hota hai और कोई भी कंपनी IPO क्यों लेकर आती है। तो अभी आपने जैसे कि अश्नीर ग्रोवर सर का देखा होगा, उन्होंने अभी जोमेटो के IPO से आठ मिनट में दो पॉइंट पच्चीस करोड़ रुपए कैसे कमाए। तो वो ऐसे कमाए, उन्होंने सौ करोड़ की बिड लगा दी थी IPO पे। उनके पास सिर्फ पाँच करोड़ रुपए थे, पचानवे करोड़ रुपए उन्होंने कोटक बैंक से लोन लिए दस परसेंट सालाना ब्याज की दर पे, ठीक है। फिर उनको तीन करोड़ के शेयर्स अलॉट हो गए। उसके बाद फिर जैसे शेयर्स अलॉट हुए तो इशू प्राइस था सेवेंटी सिक्स रुपये। कंपनी लिस्ट हो गई IPO के लिए तो उसका प्राइस पहुंचा वन वन सिक्स रुपये। उसके बाद उन्होंने एक सौ छत्तीस रुपये पर आते अपने फंड मैनेजर को बोल दिया कि भाई बेको बेको, तो उन्होंने अपने शेयर्स बेच डाले और उस टाइम पर उनको एक शेयर पर जो प्रॉफिट हुआ वो पचासी से सत्तासी रुपये एक शेयर पर उनको प्रॉफिट हो गया था। इस करके उन्होंने जो टोटल प्रॉफिट बनाया वो दो पॉइंट पच्चीस करोड़ का बनाया। और एक और ये सारा काम सिर्फ एक हफ्ते का था। उनका जो बैंक का जो लोन था ना, एक हफ्ते में सिर्फ उनको बीस लाख रुपए देने पड़े बैंक को, बाकी उनका टोटल प्रॉफिट रहा सर का। तो इस तरह से स्मार्ट स्ट्रीट प्लेयर्स इस तरह से पैसे कमाते हैं IPO के थ्रू। अब आ जाओ IPO kya hota hai इसको देखते हैं। IPO वो होता है कोई भी नई कंपनी, कोई भी नई कंपनी शेयर मार्केट में पहली बार लिस्ट होती है ताकि उसके शेयर्स लोग खरीद सकें, वो होता है IPO, ठीक है जी। अब IPO कंपनी दो या तीन वजह से निकालती है। या तो कंपनी नई आई है और वो अपनी शेयर्स अब पब्लिक को ऑफर कर रही है ताकि वो सेबी, सेबी में वो लिस्ट हो सके। सेबी होता है security and exchange board of India. ये जो सारे जो शेयर मार्केट हैं इसको रेगुलेट करता है सेबी। जिस तरह से आरबीआई रेगुलेट करता है सभी बैंक को, इसी तरह से सेबी रेगुलेट करता है शेयर मार्केट को। तो कोई भी नई कंपनी आना चाहती है, शेयर मार्केट में लिस्ट होना चाहती है, उसको सेबी की गाइडलाइंस फॉलो करनी होती हैं। तो भाई ये चट्ठा बनाकर दे देगी, कोई नई कंपनी आएगी कि ये, ये हमारी कंपनी है, इतना मार्केट कैप है, ये जो भी उसकी कंपनी की जो भी डिटेल्स हैं वो फिल करके सेबी को भेजती है। सेबी फिर उसको देखती है कि हाँ मुझे एक्सेप्ट करनी है, रिजेक्ट करनी है। मान लो सेबी ने उसको एक्सेप्ट कर लिया, फिर वो अब वो कंपनी लिस्ट हो जाएगी। अब जैसे कंपनी लिस्ट होगी तो कंपनी हो जाती है फिर पब्लिक, तो अब उसके शेयर्स लोग खरीद सकते हैं। ये होता है IPO का काम। और IPO सिर्फ ज़्यादा दिन नहीं खुलता, ये सिर्फ तीन से दस दिन तक होता है मैक्सिमम। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि IPO के दौरान जो शेयर प्राइस होते हैं वो सबसे मिनिमम रेट पर मिल जाते हैं हमें। अगर कोई भी कंपनी अच्छी होती है तो उस टाइम पर जब वो IPO रिलीज़ करती है उस टाइम पर शेयर प्राइस सबसे कम होता है और जैसी लिस्ट हो जाती है उसके बाद अगर वो अच्छा ग्रो कर देगी तो वो बहुत अच्छा रिटर्न दे देती है बनाकर। इसका ये भी है। और कोई भी कंपनी IPO लाना है तो उसे सेबी की सारी गाइडलाइंस फॉलो करनी होगी और IPO लेने के बाद कंपनी शेयर मार्केट में लिस्ट हो जाती है। जैसे शेयर मार्केट में लिस्ट हो जाती है तो मतलब ये होता है कि अब लोग उसमें अपने शेयर्स खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। और हाँ, पहला तो ये था कि कोई नई कंपनी है वो अपने IPO निकालेगी ताकि वो लिस्ट हो जाए शेयर मार्केट में। सेकंड ये है कि कोई कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है, <clears throat> कोई भी कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है, अब उसको और ग्रो करने के लिए पैसे चाहिए। अब वो पैसे अगर वो बैंक से लोन लेगा तो भाई वो बंटाधार हो लेगा, बैंक का उसका जो भी लोन है इंटरेस्ट रेट बहुत हैवी होता है, तो वो क्या तो अपनी कंपनी में लगा और क्या वो अपना लोन चुकाएं। तो उससे बेहतर है कि कंपनी ना अपना IPO निकाल देती है ताकि उस IPO के पैसे से अब वो और ग्रो कर सके और अच्छे से बना सके। तीसरा यह है कि कंपनी को अपना कोई डेप है, कोई लोन है, वो चुकाना है तो वो अपना IPO रिलीज़ कर देती है। वहाँ से जो भी पैसा आता है वो उसमें अपनी ग्रोथ में या फिर उसको अपना लोन चुकाने में कर देती है बराबर। इसका बेनिफिट क्या है, एक तो प्राइस ट्रांसपेरेंसी हो रहती है इसमें पूरा। सेकेंडली, जैसे कि एग्जांपल मानो कि 21 सितंबर 2020 को रूट मोबाइल कंपनी थी एक, उसने अपना IPO रिलीज़ करा, तो उस टाइम पे जो उसका स्टार्टिंग इशू प्राइस था ना शेयर का, वो था साढ़े तीन सौ रुपये और सात दिन के बाद ही उसका प्राइस हो गया नाइन थर्टी एट रुपये, यानी कि तीन गुना रिटर्न जनरेट करके दिया है सिर्फ सात दिन में। तो ये IPO की पावर होती है। तो जब भी कोई भी कोई भी कंपनी अपना IPO निकालेगी तो जाहिर सी बात है या तो वो एक्सपेंड करना चाह रही है या फिर वो अपना कोई लोन जो उसके ऊपर चढ़ा हुआ है उसको वो फ्री करना चाह रही है। तो दोनों ही मायने में एक चीज़ तो साफ है कि भाई कंपनी जो है एक्सपेंड करना चाह रही है, वो और ग्रो करना चाह रही है। तो यानी कि हमारे लिए तो वो अच्छा ही है, अगर कंपनी ग्रो करेगी, हमने उसमें पैसा डाल रखा है तो हमारा पैसा तो बढ़ना बढ़ेगा ही, जाहिर सी बात है। तो ये हमारा फ़ायदा होता है IPO में इन्वेस्ट करने का। और इसकी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर हमें IPO में अप्लाई करना है तो ज़रूरी नहीं है कि सभी को अलॉटमेंट मिली जाए। मान लो कोई भी कंपनी है, उसने अपने एक करोड़ शेयर निकाल दिए, अब उसके पास एप्लीकेशन ही दो करोड़ तीन करोड़ के आ गए, तो सभी लोगों को थोड़ी ना मिल जाएगा, ये होता है। तो और इसका ये भी है कि इसका लॉट साइज़ फिक्स रहता है, मतलब कि एक लॉट में हम पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा, एक पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा का हम एक लॉट नहीं बना सकते। अब मान लो एक शेयर की जो कीमत है उस कंपनी की वो हज़ार रुपये है, तो एक लॉट में सिर्फ वो पंद्रह शेयर ही रख पाएगा। फिर सेकंड लॉट चालू हो जाएगा, दूसरे लॉट में पंद्रह, तीसरे लॉट में फिर पंद्रह। तो इसमें लॉट सिस्टम में हम शेयर्स बाय करते हैं, ऐसा नहीं है कि हमने दो ले लिए तीन ले लिए, दो या तीन शेयर नहीं ले सकते, दो या तीन लॉट ले सकते हैं।
तो IPO का यही है। This is all for today guys, hope you guys like it. Make sure hit the like button और बाकी प्यार करो, प्यार दो बहुत सारा ताकि चैनल अच्छे से चले। Thank you so much.